अच्छा एक बात बताओ, कभी ऐसा तो हुआ ही होगा ना कि बैंक गय होंगे और बैंक वालों ने बोले कि नहीं हम आपको पैसे तो नहीं दे सकते क्योंकि आपका अकाउंट डेक्टिवेट हो चुका है बंद हो चुका है अब चालू करवाने के लिए आपको KYC करवाना कभी तो ऐसा सवाल आया ही होगा कि आखिर है KYC होती क्या है और क्यों यह करवाना पड़ता है तो आज हम इस वीडियो में KYC के बारे में बहुत ही आच्छे से जानकारी लेंगे तो वीडियो को पूरा जरूर देखें कि के वाइसी सबसे पहले जानेंगे KYC का पूरा नाम होता है कि अपने कस्टुमर को जानना इसी की मदद से बैंक हमारी पहचान कर पाते हैं यानि अपने ग्रहकों की पहचान कर पाते हैं और इसी से ग्रहक का जो पता होता है उसका भी बैटिकेशन या भी उसके बारे में फूरी जानकारी ले पाते हैं KYC का फुल फॉर्म जानने के बाद वीडियो को छोड़ कर भाग मत चाहिएगा अक्सर लोग ऐसी गल्टी करते हैं अभी प्रकार भी बाकी हैं हम जानेंगे KYC के प्रकार के बारे में भी किया है कितने प्रकार से की जा सकती है तो इसको वीडियो को आगे बढ़ाती को जानते हैं KYC के प्रकार KYC मुक्त थार दो प्रकार की होती है सबसे पहले जानेंगे कि क्या होती है जिसमें अधार काट का उप्योब करके कंप्रेट की जाती है यह के वाइसी ऑनलाइन होती है जिसमें जैसे हम OTP का बहुत महत्यपोर्ण रोल होता है जैसे हम OTP जालते हैं जैसे ही सब्मिट करते हैं हमारी ओनलाइन अधार की जानकारी सीयर हो जाती है अब जानेंगे सेकरन्ड नमबर नपर वेरिपाइसी क्या होती है कैसे करना है नपर संग्रोथ क्या करने के लिए और प्रेक तो अब आप KYC के परकार के बारे में भी जान चुकी है दोस्तों इसमें एक परकार और एड हो चुका है बोनस टिप देता हूं वीडियो के वाइसी जी हाँ दोस्तों आजकर जो ऑनलाइन अकाउंट बगएरा फज़ते हैं बैंक अकाउंट ऑनलाइन जैसे जो अनलाइन अकाउंट होते हैं उनमें वीडियो के वाइसी भी हो जाती है जी हां दोस्तों उसे हम अपनी के वाइसी कंप्लिट कर सकते हैं वीडियो के थूरू है ना इंट्रेस्टन दिया ना जानकारी है यार वीडियो आखे तक देखने का कुछ तो फायला होना चाहिए चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और दो स्च्राइब करें दिजी कम सेगाौ लाता हूं यार आप-न शेया यलिए कुछ नियुक्त आनकारी लाता हूं यहार।